Container lines limited के स्टॉक के बारे में और इस स्टॉक को आपके साथ में यहाँ पे डिटेल में स्टडी करने का प्रयास करूंगा। इस शेयर को देखा जाए तो ये मार्केट में इस समय काफी चर्चाओं में दिखाई पड़ रहा है और मेरा खुद का मानना भी है कि यह स्टॉक आने वाले समय में कुछ अच्छी ग्रोथ दिखाने की पॉसिबिलिटीज जरूर रखता है, जिनके बारे में आपके साथ में यहाँ से बात करने का प्रयास करूंगा। इस स्टॉक को इसके बिजनेस मॉडल के आधार पर समझने की कोशिश करेंगे, इसके टेक्निकल डेटा के बारे में बात करेंगे, फंडामेंटल्स को समझेंगे और आने वाले समय में अगर कुछ अप्रॉक्सीमेट टारगेट्स बनते हैं तो उनके बारे में भी आपके साथ में चर्चा यहाँ पे जरूर करना चाहूंगा। देखिए, मेरी ओपिनियन इस स्टॉक के ऊपर थोड़ी सी बुलिश है, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि मेरा कोई भी वीडियो आपके लिए किसी प्रकार से कोई रिकमेंडेशन लेकर के डेफिनेटली नहीं आता है, क्योंकि मेरी और आपकी एनालिसिस का तरीका अलग हो सकता है। तो इस वीडियो का उपयोग एक बार अपनी स्टडी में जरूर कीजिएगा, इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर से जरूर रखने का प्रयास कीजिएगा और अगर ये स्टॉक आपको सही लगता है तो खरीदिए, नहीं सही लगता है तो कोई बात नहीं है, मार्केट में हजारों स्टॉक आपका हमेशा इंतजार करते हैं। इन्हीं के बेसिस पे इस स्टॉक के थोड़ा सा बिजनेस को समझने की कोशिश करते हैं। Lancer Containers Lines limited नाम से ही मालूम पड़ता है कि कहीं ना कहीं कंटेनर लॉजिस्टिक या फिर आपके सामने कहीं ना कहीं शिपिंग बिजनेस को बिलोंग करता है। तो बेसिकली ये स्टॉक जो है आपको लॉजिस्टिक सेक्टर से बिलोंग करता दिखाई पड़ता है। मेनली इनका जो बिजनेस है वो आपको ओशन ट्रांसपोर्ट में दिखाई पड़ता है। इसके अलावा शिपिंग में, कंटेनर ट्रेडिंग के अंदर, एम्प्टी कंटेनर यार्ड के अंदर और पोर्टेबल केबिन ट्रांसपोर्ट, और इनके पास में तकरीबन तकरीबन आठ से नौ टाइप के बिजनेस प्रपोजल इसी कंटेनर टाइम से दिखाई पड़ते हैं। एट द सेम टाइम अगर कंपनी के बारे में बात करें तो कंपनी जो है आपको ना सिर्फ इंडिया के अंदर बल्कि UAE, Oman, Saudi Arabia, Singapore, Malaysia, Vietnam, Indonesia, Egypt, CIS countries जो होती हैं उनके अंदर और अन्य अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर भी, इवन इन यूरोप में भी काम करती हुई दिखाई पड़ती है। तो बिजनेस क्षेत्र इनका काफ़ी ज़्यादा वास्ट है। जैसा जैसा आपको शिपिंग एरिया देखने को मिलता है बाई सी, तो उसके हिसाब से मार्केट के अंदर काम करते दिखाई पड़ते हैं। तो कम से कम एक मजबूत बिजनेस मॉडल इस स्टॉक का आधार मुझे प्रतीत होता है, जो मैं यहाँ पे आपके साथ में डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप थोड़ा बहुत इस स्टॉक के बिजनेस को समझने के बाद में इस स्टॉक को फंडामेंटली भी समझेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात करते हैं इस स्टॉक के प्राइस एक्शन के बारे में और इसको टेक्निकली भी समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, करंटली देखा जाए तो स्टॉक जो हमको two hundred forty two rupees twenty five पैसे पर दिखाई पड़ रहा है। लास्ट वर्किंग डे पे भी इस स्टॉक ने लगभग एक परसेंट के आसपास तेजी दिखाई थी, जो बहुत खास अच्छी या खराब नहीं कही जा सकती है। लेकिन अगर पिछले एक साल में देखा जाए तो स्टॉक हमको टू हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़ के ऊपर जाता दिखाई पड़ा और वहां पे इसके जो लो थे वो टू हंड्रेड, माफ कीजिए, वन हंड्रेड एटीन रुपीज़ तक दिखाई पड़ते। तो काफी लो से इस स्टॉक को हमने काफी ऊपर जंप करते देखा है और पिछले एक साल का प्रदर्शन ये बताता है कि स्टॉक वॉलेटाइल जरूर रहा है, लेकिन उसके बाद में इस स्टॉक ने जो अपनी तेजी बनाई थी उसको कहीं एक बड़ा फॉल देखने को मिला, लेकिन बड़ी ही तेजी से उसने अपने फॉल को रिकवर भी किया और वापस से एक बड़ी तेजी की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। तो ये यहाँ पे कुछ ट्रिगर पॉइंट्स बन रहे हैं जिनको मुझे लगता है कि आपको अपने फोकस में लेने का प्रयास करना चाहिए कि स्टॉक ने जो अपना बाउंस दिखाया है वो बेहद शानदार दिखाई पड़ रहा है। एट द सेम टाइम अगर इसको थोड़ा सा टेक्निकली समझने की कोशिश की जाए तो टेक्निकल जो डेटा बनते हैं वो इसको काफी बड़े टारगेट्स की तरफ ले जाने का प्रयास करते हैं इन शॉर्ट टर्म पीरियड। और ऐसा प्रतीत होता है कि अगर इसको मार्केट सपोर्ट करती है और इससे डेटा सपोर्ट करते हैं तो आने वाले समय में कुछ अच्छी चीजें इस स्टॉक के अंदर हमको डेफिनेटली देखने को मिल सकती हैं, जिनकी प्रोबेबिलिटीज बहुत हाई नजर आती हैं। अब फिलहाल स्टॉक हमको टेक्निकली भी ठीक ठाक लग रहा है, कम से कम इसका बिजनेस मॉडल है वो काफी वास्ट और मजबूत और फ्यूचरिस्टिक दिखाई पड़ता है। इस चीज को भी आप बिल्कुल भी इनकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन स्टॉक को खरीदने के लिए एक और भी इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, वो होते हैं उसके डेटा। तो थोड़ा सा डेटा एनालाइजेशन भी यहाँ पे कर लेते हैं और उसके बाद में अपने स्टडी को यहाँ से आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। जहां तक कंपनी के इस वैल्यूएशन के बारे में बात की जाए तो मैं कंपनी के डेटा को आपके साथ में स्टैंड लोन बेसिस पे चेक करने का प्रयास कर रहा हूं। मार्केट कैप कंपनी की एक हजार पाँच सौ उनतीस करोड़ के आसपास है। वहीं इसका P forty three point four six and PB के बारे में बात करें तो सेवन पॉइंट नाइन टू का दिखाई पड़ता है। कंपनी की फेस वैल्यू पाँच रुपए की है। डेट के बारे में बात की जाए तो टू हंड्रेड सिक्सटी एट करोड़ के आसपास की दिखाई पड़ती है। वहीं कंपनी की सेल्स ग्रोथ फोर्टीन पॉइंट फाइव वन परसेंट और प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात की जाए तो forty seven point five one percent के आसपास दिखाई पड़ती है। आर ओ ई यहाँ पे तैंतीस दशमलव तैंतीस परसेंट से ज़्यादा का है। वहीं आर ओ सी जो है वो पच्चीस प्रतिशत से ज़्यादा का दिखाई पड़ता है। प्रमोटर होल्डिंग को हम आगे चल के चेक करेंगे और इसका ई पी एस देखा जाए तो पाँच रुपये सत्तावन पैसे का और बुक वैल्यू तीस रुपये साठ पैसे की नजर आती है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। तो प्रमोटर्स यहाँ पे आपको 53.92% की होल्डिंग से आप दिखाई पड़ते हैं, किसी प्रकार की कोई प्लेजिंग यहाँ पर नजर नहीं आती है। At the same time public की जो होल्डिंग है यहाँ पे 28.59% की है, एफ आई की होल्डिंग 17.49% की इस स्टॉक के अंदर दिखाई पड़ती है। मैं आपके साथ में थोड़ा सा यहाँ पे इस स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिटेल में चेक करना चाहूंगा। बात करूंगा यहाँ पे इसमें एफ आई की होल्डिंग के बारे में और अगर मैं इसके डेटा को ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पे काफी आपको रेनाउंड एफ आई नाम देखने को मिलते हैं। सबसे पहले आपको दिखाई पड़ता है यहाँ पे रेजोनेंस अपॉर्चुनिटीज फंड के नाम से, उसके बाद में नुमेरा सिंगापुर का नाम दिखाई पड़ता है, एलेरा इंडिया के अलावा आपको एलेरा कैपिटल पीएलसी के नाम भी देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ बड़े नाम हैं जो इस स्टॉक के अंदर आपको इन्वेस्टेड दिखाई पड़ते हैं। और एक और मजेदार चीज आपके साथ में डिस्कस करने की कोशिश करूंगा, अगर प्रमोटर होल्डिंग को आप देखें तो यहाँ पे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पे 64 से 53.92 तक करके लेकर के आए हैं, यानी कि प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे हमको कम होते दिखाई पड़ी है। लेकिन जो भी प्रमोटर्स यहाँ पे आपको कम होते दिखाई पड़े हैं वो एक्जैक्टली आपको यहाँ पे एफ आईज में ऐड होते दिखाई पड़े हैं। तो पिछले एक साल के अंदर देखें तो एफ आईज ने अपनी होल्डिंग को यहाँ पे बढ़ाने का प्रयास किया और यही वो रीजन यहाँ पे समझ में आता है जिसकी वजह से प्रमोटर्स जो है अपनी होल्डिंग को कम कर रहे हैं, वो सारा इन्वेस्टमेंट हमको यहाँ पे से फॉरेन से होता दिखाई पड़ रहा है। तो फॉरेन इन्वेस्टर कहीं ना कहीं इस स्टॉक के अंदर अच्छा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, ऐसा प्रतीत होता है इस स्टॉक के डेटा को देख करके। अब थोड़ा सा और भी आगे चलते हैं और बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में। कंपनी के नंबर देखे जाएं तो मैं आपके साथ में पिछले पांच साल का डेटा लेकर के आया हूं जो हमारे पास में सिस्टम में अवेलेबल है। उसके बारे में अगर बात करने की कोशिश की जाए तो कंपनी ने 2023 में छह सौ इक्यासी करोड़ के आसपास की सेल दिखाई, जो कि आपको पिछले <clears throat> तीन सालों में, चार सालों में लगातार बढ़ती दिखाई पड़ती है। इवन अगर आप पांच सालों में भी देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे ये ग्रोथ ग्रेजुअली है और जब भी कोई स्टॉक ग्रेजुअली आपको बिजनेस में ग्रो करता दिखाई पड़ता है तो मैं हमेशा कहता हूँ कि इस स्टॉक के पोटेंशियल को हम इनकार या फिर इग्नोर नहीं कर सकते हैं। At the same time company के प्रॉफिट के बारे में बात करी जाए तो जहां 2019 में कंपनी ने आठ करोड़ बाईस लाख के आसपास के प्रॉफिट अर्न करके दिखाए थे, वो आपको 2023 के डेटा में उनतालीस करोड़ निन्यानवे लाख के ऊपर जाते दिखाई पड़े हैं और ये ग्रोथ भी आपको ग्रेजुअली बढ़ती दिखाई पड़ी और पिछले तीन साल के डेटा इक्कीस, बाईस और तेईस में कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर एक बड़े पोटेंशियल के बारे में बात करते हुए नजर आते हैं। तो ये वो डेटा है जो मुझे लगता है कि स्टॉक के अंदर काफी पॉजिटिविटी क्रिएट करते दिखाई पड़ते हैं। इस साल के नंबर्स के बारे में अगर आपसे बात करने की कोशिश की जाए तो क्यू वन के नंबर यहाँ पे आ चुके हैं जो कि इनके पिछले क्वार्टर से प्रॉफिट को ज्यादा बताते हैं। हालांकि ईयरली बेसिस पे थोड़ा सा यहाँ पे दबाव बनता दिखाई पड़ा है, लेकिन क्योंकि वो चीजें हमने प्राइस एक्शन में भी समझने का प्रयास किया था और मुझे लगता है कि उसके बाद में ये रिकवरी कहीं ना कहीं इस स्टॉक के प्राइस में आती हुई नजर आ रही है। तो कुल मिलाकर के जो डेटा मेरे पास में इस स्टॉक के हैं वो मुझे काफी पॉजिटिव दिखाई पड़ते हैं। कंपनी के अगर कुछ स्पेशल फोकस करने वाले एरियाज के बारे में बात की जाए तो देखिए यहाँ पे कंपनी में मुझे काफी प्रोबेबिलिटीज दिखाई पड़ती हैं अपने प्राइस से ऊपर जाने की। That is one important thing जो मुझे लगता है कि हमको यहाँ पे ध्यान रखने की आवश्यकता पड़ती है। दूसरी चीज जो मुझे दिखाई पड़ती है इसके डेटा में, जो मुझे सबसे ज्यादा फैसिनेटिंग नजर आती है, ये कंपनी के अंदर एफ आईज का इंटरेस्ट लगातार हमको बढ़ता दिखाई पड़ रहा है और किसी भी बिजनेस में अगर एफ आईज का इंटरेस्ट बढ़ता है तो कहीं ना कहीं उसके ग्रोथ के चांसेस मार्केट में बढ़ते दिखाई पड़ते हैं। ये एक नॉर्मल ट्रेंड है जिसके बेसिस पर मैं आपसे कह रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं यही कहूँगा कि यहाँ पे ये चीजें इस हिसाब से आपको गारंटीड बढ़ती दिखाई पड़ेंगी।
एट द सेम टाइम अगर कुछ और चीज़ों पे फोकस करने का प्रयास किया जाए तो मुझे ज़रूर लगता है कि इस स्टॉक में आने वाले समय में कुछ अच्छी प्रोबेबिलिटीज दिखाई पड़ती हैं, जो कि इसका टेक्निकल चार्ट कहते हैं। तो इन सब चीज़ों को अगर कंसिडरेशन में लाया जाए और मुझे लगता है कि आने वाले समय में इस स्टॉक के प्रदर्शन को देखते हुए किसी प्रकार की संभावनाओं के बारे में कोई ओपिनियन बनाने का प्रयास किया जाए तो मुझे लगता है कि यह स्टॉक अगर आने वाले समय में आपको टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के अबव जाता दिखाई पड़ता है, जो कि फिलहाल इसके लिए एक रेजिस्टेंस बनता दिखाई पड़ रहा है, जो किसी भी हिसाब से टेक्निकल नहीं लेकिन कम से कम एक सांकेतिक रूप से यहाँ पे एक थोड़ी सी रोकथाम करता दिखाई पड़ता है, तो टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के अबव जाते ही इस स्टॉक में कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो सकती हैं, जिनका फायदा शॉर्ट टर्म में भी उठाने का प्रयास किया जा सकता है। ये मेरी ओपिनियन है इस स्टॉक को देख करके, जो इसके डेटा को डेफिनेटली आपके सामने पॉजिटिवली डिस्कस करती है और इस स्टॉक के बिजनेस मॉडल के ऊपर भी काफी ज्यादा पॉजिटिविटी फिलहाल में क्रिएट होती दिखाई पड़ती है। इनके बेसिस पे आपके साथ में इस स्टडी को लेकर के आया हूं, लेकिन हमेशा कहता हूं, फिर से कहूंगा कि वीडियो का उपयोग सिर्फ और सिर्फ अपनी लर्निंग के लिए कीजिएगा, अपनी स्टडीज के लिए कीजिएगा। स्टॉक को वॉच लिस्ट में जरूर से जरूर रखने का प्रयास कीजिएगा। बाकी अगर आपको स्टॉक अच्छा लगेगा तो आप डेफिनेटली खरीदेंगे, नहीं अच्छा लगता है तो कोई बात नहीं है। इस वीडियो को यहाँ पे एंड करेंगे। Thank you so much, have a nice day.